वरुन नाम का एक लड़का देर रात अपनी गर्ल फ्रेंड से फोन पर बात कर रहा था. नेटवर्क बार-बार ब्रेक हो रहा था, इसलिए वो बेटर सिगनल्स के लिए छट पर चला गया. वो एक नई बिल्डिंग में शिफ्ट हुआ था, जिसकी चट पर पहली बार गया था. अचानक उसकी नजर चट के एक कोने में खड़ी, एक धुंदली परचाई पर पड़ी. वो सोचने लगा कि शायद कोई और भी नेटवर्क के लिए उपर आया होगा. लेकिन जब उसने गौर किया, तो वो परचाई धीरे धीरे उसकी और बढ़ने लगी. डर के मारे वरुन की आवाज रुक गई और उसने फौन की लाइट जला कर देखा. उस धुंदली परचाई का चेहरा सफेद था और उसकी आँखें गहरी काली. वरुन के शरीर में डर से शिवरिंग होने लगी. वो घबरा कर भागने लगा, लेकिन तभी उस परचाई ने धीमी आवाज में कहा, ये मकान अब मेरा है, तुम यहां नहीं रह सकते. वरुन ने जट से दर्वाजा खोला और नीचे भागा. जब उसने अपने दोस्तों को ये घटना बताई, तो उन्हें पता चला कि उस मकान में पहले एक परिवार में उसकी एज का लड़का रहता था, जो छट से गिर कर मर गया था. तब ही से वो मकान हॉंटेड माना जाता था.